Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. तो कैसे हैं आप सब? यहाँ पे हम आज बात करने वाले हैं सेलो की तरफ से आने वाला बहुत ही स्पेशल कैसरोल Roti Plus के नाम से और यह कैसरोल कितना बहतर है और बाकी कैसरोल से कुछ चीज़े ऐसी है जो हमारी utility के एसाफ से हमारे domestic kitchen के एसाफ से काफी बेहतर हैं यहाँ पे जैसे कि हगर हम सेलो या किसीभी कैसरोल की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक ही बात आती है कि हमारा जितना भी हमारी recipes हैं कोई भी cheese food हम prepare करते हैं वो गरम रहना चाहिए तो यहां पर वो परपस तो सॉल्फ हो जाता है बड़ जहां बात आती है रोटी प्रकॉडियां इस टाइप की चीजों की तो वहां पर उन सब चीजों में क्या होता है एक अजीब सा मॉइस्टर होने लगता है एक दू घंटे लग जाती है तो रोटी तो इसके अंबॉक्सिंग करेंगे उससे पहले मैं बता दूँ अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं और लगनों लोकल्स को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजेगा उससे पहले हम बता दें कि इंडिया के किचिन से र परतनों से तो उसके बारे में आपको डीटेल जानकारी देते हैं तो यहां पर हम लेकर आये हैं सेलो का आपको रोटी प्लस 2.5 लीटर का और 2 लीटर का कैसरोल जो की बहुत जादा बहतर क्वालिटी का है तो सबसे पहले हमारे लिए जरूरी है कि इसकी हम अन्बॉक्सिं हमारे लिए बहतर है जैसे काफी जगी हम लोग ने देखा है कि हम लोग क्या होता है कि कैसरोल में सेट्स खरीद लेते हैं रोटी कैसरोल या और भी कोई भी कैसरोल होता है मिल्टन सेलो के आते हैं तो उसमें हम सेट्स खरीद लेते हैं जिसमें सबसे बड़ा साइस जो होत है 1.5 लीटर तो हमारा क्या होता है कि हमें दो कैसरोल में अपने कोई भी रेसिपीज होती हैं वो रखनी पड़ती हैं पर यहां पर क्या है कि इन्हों ने जो साइस दिया है वो भी बहुत बहतर दिया है और साथ ही साथ देखिए कि मैं आपको बता दो यह कैसरोल दिखने में बहुत स्पीज रखता है पर पता नहीं लोगों को इतना पसंद आता है कैसरोल कि सबसर ज्यादा चाहरे पहले वह बता देतें यह जो आपको अभी अन्बॉक्सिंग कर लेंगे बट मुझे लगता है कि ये कैसरोल हर तरीके के कैसरोल को बीट करेगा यहाँ पर अंदर की तरफ से मिल जाता है आपको रोटी रखने के लिए अलग से अटाच्मेंट अब काफी लोग यहाँ पर क्वेश्चन सबसे पहले उठाएंगे कि तो वो इसके साइड में आके अंदर की तरफ नीचे की तरफ चली जाती है जिसकी वज़े से आपकी रोटी पकोडी भीगती नहीं है सबसाची चीज तो यह है और साथ ही साथ अगर हम इसके बारे में बात करें तो इसका शेप डिजाइन भी ऐसा दिया हुआ है बिलकुँ स्लीक, सिंपल, सोबर कि किसी भी डाइनिंग टेबल पर रखेंगे तो बिलकुल हर एक चीज से माच करेगा बहुत जादा तड़कता भड़कता नहीं बनाया गया है और यहां पे साइड में आपको दे दिये गये हैं छोटे-छोटे से हांडल जो आप एजिली कैरी कर सकते है प्राब्लम यह आ जाती है उसकी जो लिड्स होती है लिड्स काफी हद तक निकलने लगती थी तो वह आली कंपनी का इसलिए मैं नहीं चाहता कि मैं आपको ऐसी कोई चीज रिकमेंड कर दूं जो की क्वालिटी के हिसाब से या कंपनी के हिसाब से बहुत जादा सक्सेस् और साथ ही साथ यहां पर जो यह कैसरोल यह पिंक कलर का है हाँ एक चीज और है इसमें सिफ तीन वेरियंट्स ही आपको मिलेंगे एक मिलेगा पिंक कलर एक मिलेगा बिलकुल वाइड कलर और एक मिलेगा थोड़ा क्रीमिश कलर तो यहां पर जो मैं लेकर आया हूं एक है प बॉक्स कर लेते हैं तो यह वाला जो मैं बॉक्स करने जा रहा हूं यह है आपका दो लीटर केपासिटी का अब इससे भी एक छोटा साइज आता है जिसको 1.5 लीटर होता है अच्छा एक चीज और बहुत अच्छी मैंने देखी है कि इसकी प्राइसिंग भी बहुत अच्छ जहां से आप डारेक्टली ले सकते हैं और डिसकाउंट तो बहुत लाजवाब चलना है अब ये कैस रोल भी काफी लोग पसंद करते हैं और जिन लोगों को बहुत ज़ादा सिंपल कैस रोल पसंद है और चाहते हैं कि बहुत इलिगेंट लगे उनके डाइनिंग टेबिल दो यह कैसरोल वाइट कलर का है 2 Illiçe क्यापसिटी का है मेरी रिक्मेंडेशन यह रहेगी कि अगर आप चाहें तो 3 nadert क्ले जिसमें आपको 5000 अगर वाइट ले ना है तो 9.5 लीटर वो 2.5 लीटर एक साथ utan कर सक्यारती लेन चाहिए नहीं तो आप डो लिटर के भी 2-3 कैसरोल जितने आपका required है वो ले सकते हैं अगर आपकी family थोड़ी सी बड़ी है 5-7 लोगों की आसपास में है तो 2.5 लिटर के भी कैसरोल आप अलग-अलग से ले सकते हैं आपके लिए कोई foundation company नहीं रख रखी है कि आपको एक ही set ले लेना है जिसमें आपको एक defined sizes है इसलिए company ने इस चीजों का set नहीं बनाया है बिल्कुल कैसरोल ये अलग-अलग ही sell out करते हैं company तो अगर आप चाहते हैं दो लीटर का कैसरोल लेना तो दो या तीन पीस आप अराम से अपने ले सकत यहां पर यह pricing दी हुई है बट इसमें बहुत ही बहतरीन डिसकाउंट है तो बिल्कुल घबराने की ज़रत नहीं है यह बलकि मैं तो कह सकता हूं कि जिस हिसाब से यह casserole दिये हुए हैं जितने लीटर के दिये हुए हैं तो नॉर्मल सेट अगर इस size का भी ले तो भी बाक महीने वर बाद लीजे तो अच्छी कॉलिटी लीजे क्योंकि सवाल है हमारे किचिन का our kitchen को Irk Basisा अपने तो अब Eigen Peake को intentar कriedगा करagtी हैν उसके बार सकते हैं दॉए सकते हैं बब्स और पूर लुक आपको इसासरोल का दिखा देता हूं यह देखिएगा यह complete look है आपके casserole का जो यह आता है cello का रोटी casserole और यह वाला जो variant है यह आपको मिल रहा है 2 liter capacity का नीचे की तरह से भी बहुत ही सही तरीके से दिया हुआ है यहाँ पर आपको handle मैंने दिखाई दिया थे दिया हुआ है और यह देखिए यह है lid अब lid को भी proper तरीके से हम अच्छे से आपको दिखा देते हैं यह देखिएगा अगर lid की बात है तो lid भी बहुत ही बहतर quality की यहाँ पर दी हुई है और यह देखिए अब यहाँ पर कभी कभी आपको यह भी चीजे मिल जाती तो इसके लिए घवराने की ज़रत नहीं यह इंसुलेशन होता है इसको जब आप चाहें तो इस तरीके से अपने आप निकल जाता है यहाँ पर यह चीज का ध्यान दीजेगा इसमें यह इशू नहीं है कि यह चीजे निकलने लगती है हाला कि बहुत जादा successful casserole है तो यहाँ पर यह रोटी बस casserole 2-liter variant का है जिसमें आपको यहाँ पर यह लिड मिल जाती है और साथ ही साथ यह आपको जो दिया हुआ है यह casserole आपका 2.5-liter का है तो आप अगर इसको आपको लेना है तो आप बिलकुल बेजजग बेफिकार हो के ले सकते हैं Thank you so much keep supporting us